नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आरके और आप देख रहे हैं RKTRADING। तारीख है दोस्तों 26 नवंबर 2020 और यहाँ पे 27 नवंबर 2020 यानी कि फ्राइडे के लिए वीकेंड के लिए छः स्टॉक्स इंट्राडे के लिए सेलेक्ट कर लिया दोस्तों, जिसमें आप प्रॉफिट बना सकें। तो ये लेवल बताने से पहले आपको डिस्क्लेमर बताना ज़रूरी है। कोई भी पर्सनल बाइंग और सेलिंग की सलाह यहाँ पे नहीं दे रहा हूँ। कोई भी ट्रेड लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह मशवरा जरूर कर लें, अपनी भी रिसर्च एनालिसिस कर लें, क्योंकि आपके लाभ और नुकसान की जिम्मेदारी चैनल की नहीं होगी। डिस्क्लेमर को ध्यान में रखते हुए शुरू करता हूँ। सबसे पहला स्टॉक का नाम है हैवल्स। देखिए यहाँ पे स्टॉक्स का नाम है, आपको हैवल्स मिल जाएगा। हैवल्स ये आवरली का चार्ट है। आवरली के चार्ट पे देखिए ये रेजिस्टेंस है ट्रेंड लाइन का, यहाँ पे भी रेजिस्टेंस है, इसको ब्रेकआउट करके सपोर्ट बनाया, फिर इसी सपोर्ट प्राइस पर आके यहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से सपोर्ट लेके पॉजिटिव कैंडल में क्लोज है आवरली चार्ट पे। तो कल अगर हैवल्स अप साइड में दोस्तों ब्रेक कर देता है आठ सौ दस रुपये को तो बाय करेंगे, बाय अबव 810, और स्टॉप लॉस हैवल्स में लगा लेंगे आठ सौ दो रुपये या आठ सौ तीन रुपये का भी कर सकते हैं, 803 का कोई टेंशन नहीं है। टारगेट इस कंडीशन में आठ सौ सत्रह रुपये का होगा, 817 फर्स्ट, दूसरा टारगेट होगा 824 824 और तीसरा टारगेट 831 831 रुपये का। सेल साइड की बात करते, अगर ये नीचे के लेवल को दोस्तों ब्रेक करेगा हैवल्स सात सौ अंठानवे को तो सेल करेंगे, सेल बिलो 798 और स्टॉप लॉस लगा लेंगे हैवल्स में आठ सौ चार रुपये का, 804 का। पहला टारगेट होगा सात सौ बिरानवे रुपये का, 792, सेकेंड टारगेट होगा 786 786 और फाइनल टारगेट होगा 780 780 रुपये का। शुरू के पाँच मिनट ट्रेड को अवॉइड करके चलना है दोस्तों, उसके बाद ही अगर स्टॉक बाइंग या सेलिंग लेवल को एग्जीक्यूट करें तभी ट्रेड करें। ये पहला स्टॉक था हैवल्स। बढ़ता हूँ दूसरा स्टॉक्स की तरफ में दोस्तों, और दूसरा स्टॉक्स का नाम है MGL, Mahanagar gas limited. Mahanagar gas limited 15 minute का चार्ट है, यहाँ पे स्टॉक का नाम है। 15 मिनट के चार्ट पर देखिए शुरू के एक कैंडल को छोड़े तो ये पूरे दिन भर कहीं नहीं जा पाया ना, पूरे दिन एक रेंज में महानगर गैस रह गया। अब इस रेंज के ऊपर या नीचे हमारा ट्रेड बनेगा तो महानगर गैस को कल हम बाय करेंगे दोस्तों अपसाइड में नौ सौ बत्तीस रुपये के ऊपर, बाय अबव 932। स्टॉप लॉस लगा लेंगे बाय साइड का 924, नौ सौ चौबीस रुपये का। टारगेट होगा दोस्तों फर्स्ट टारगेट महानगर गैस में 940 का, यानी कि नौ सौ चालीस रुपये का। सेकेंड टारगेट होगा 948, 948 का और फाइनल टारगेट होगा 956, नौ सौ छप्पन रुपये का। अगर ये नीचे के लेवल को यानी कि नौ सौ बीस रुपये को ब्रेक करता है तो सेल करेंगे, सेल बिलो 920 और स्टॉप लॉस लगा लेंगे इस कंडीशन में 928, नौ सौ अट्ठाईस रुपये का। फर्स्ट टारगेट होगा महानगर गैस में 912, 912, सेकेंड टारगेट होगा 904, 904 और फाइनल टारगेट होगा 896, आठ सौ छियानवे रुपये का। शुरू के पाँच मिनट तो आपको बता दिया कि अवॉइड करके चलना है, लेकिन फर्स्ट टारगेट के पास अगर स्टॉक आता है, आपकी एंट्री होती है, फर्स्ट टारगेट के पास स्टॉक आता है तो 50 टू 70% क्वांटिटी ज़रूर बुक करना चाहिए। अच्छा, ये अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो मैं आपको बता दूं कि ये 912 है, बढ़ूंगा तीसरा स्टॉक्स की तरफ और उसका नाम है दोस्तों टाटा केमिकल। आज भी दिया था टाटा केमिकल, मूवमेंट आपने देखा ही टाटा केमिकल का, क्या ज़बरदस्त मूवमेंट आया है ना, मस्त प्रॉफिट बना है चार परसेंट की पॉजिटिव मूवमेंट के साथ टाटा केमिकल स्टॉक का नाम यहाँ पे है। तो कल भी टाटा केमिकल पे नज़र रहेगा इसी मूवमेंट के, इसी वॉल्यूम के वजह से। तो हम टाटा केमिकल को बाय साइड अगर देखना चाहेंगे कल तो हम बाय करेंगे 386 के ऊपर, बाय 386, तीन सौ छियासी रुपये के ऊपर बाय करेंगे। स्टॉप लॉस 383, तीन सौ तिरासी का लगाएंगे। पहला टारगेट होगा 389, तीन सौ नवासी, दूसरा टारगेट 392, तीन सौ बिरानवे और तीसरा टारगेट 395, तीन सौ पंचानवे रुपये का। नीचे के लेवल को अगर ये ब्रेक करेगा यानी 380 को ब्रेक करेगा तो सेल करेंगे, सेल बिलो 380 और स्टॉप लॉस वही रहेगा 383 का। टारगेट होगा 377, तीन सौ सतहत्तर, दूसरा टारगेट होगा 374, तीन सौ चौहत्तर और तीसरा टारगेट 371, तीन सौ इकहत्तर रुपये का। दोस्तों लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के लिए आपको टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना होगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट में आप कॉल प्राप्त कर सकते हैं। बढ़ता हूँ चौथा स्टॉक्स की तरफ, उसका नाम है टाटा मोटर्स। टाटा मोटर्स में आप देख पा रहे हैं जैसा कि स्टॉक का नाम यहाँ पे है, डेली का टाइम फ्रेम है। डेली के टाइम फ्रेम में एक छोटा सा ट्रायंगल पैटर्न बनाया हुआ है। अगर उसको ब्रेकआउट करता है तो मस्त बनेगा यहाँ से, नहीं तो नीचे का लेवल को ब्रेक करके नीचे भी गिर सकता है। तो टाटा मोटर्स को हम बाय साइड देखेंगे, बाय अबव वन डबल सेवन, एक सौ सतहत्तर रुपये के ऊपर बाय करेंगे। स्टॉप लॉस एक सौ पचहत्तर रुपये का लगाएंगे, वन सेवेंटी फाइव का। फर्स्ट टारगेट होगा वन सेवेंटी नाइन, एक सौ उनासी, सेकेंड टारगेट वन एटी वन, एक सौ इक्यासी और फाइनल टारगेट यानी थर्ड टारगेट वन एटी थ्री, एक सौ तिरासी रुपये का। अगर ये नीचे के लेवल को ब्रेक करेगा तो हम सेल्स तरफ जाएंगे, सेल बिलो वन सेवेंटी वन, एक सौ इकहत्तर और स्टॉप लॉस रहेगा वन सेवेंटी थ्री, एक सौ तिहत्तर। पहला टारगेट होगा वन सिक्सटी नाइन, एक सौ उनहत्तर, दूसरा टारगेट वन सिक्सटी सेवन, एक सौ सड़सठ और तीसरा टारगेट फाइनल टारगेट वन सिक्सटी फाइव, एक सौ पैंसठ रुपये का। तो दोस्तों ये चौथा स्टॉक है। अब बढ़ूंगा पांचवा स्टॉक की तरफ, उसका नाम है, ये भी टाटा का ही है, Tata Elxsi. IT sector Tata Elxsi important trend line का ब्रेकडाउन हुआ है टाटा इलेक्सी में नीचे के लेवल में, जैसा कि आप देख पा रहे हैं स्टॉक का नाम यहाँ पे है। तो इस ब्रेकडाउन की वजह से कल इसका लेवल जो होगा बाय अबव वन फाइव टू जीरो, एक हज़ार पाँच सौ बीस के ऊपर बाय करेंगे और स्टॉप लॉस लगाएंगे एक हज़ार पाँच सौ बारह, वन फाइव वन टू का। पहला टारगेट वन फाइव टू एट, एक हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस, दूसरा टारगेट वन फाइव थ्री सिक्स, एक हज़ार पाँच सौ छत्तीस और तीसरा टारगेट वन फाइव डबल फोर, एक हज़ार पाँच सौ चौवालीस। सेल साइड की बात करेंगे, अगर ये नीचे के लेवल फिफ्टीन हंड्रेड को ब्रेक करेगा यानी पंद्रह सौ को, तो सेल कर देंगे और स्टॉप लॉस लगा लेंगे इस कंडीशन में पंद्रह सौ आठ रुपये का यानी वन फाइव जीरो एट का।
टारगेट होगा फर्स्ट टारगेट सेल साइड में वन फोर नाइन टू चौदह सौ बिरानवे, दूसरा टारगेट होगा वन फोर एट फोर चौदह सौ चौरासी और तीसरा टारगेट वन फोर सेवन सिक्स चौदह सौ छिहत्तर रुपये का। तो दोस्तों ये पांचवा स्टॉक है। बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड कभी ना करें, अपने ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का यूज जरूर करें। प्रॉफिट बुकिंग पे खास ध्यान देना है, क्योंकि जो लोग प्रॉफिट बुक नहीं करेंगे ना लास्ट में लॉस बुक करते हैं। तो छठा और अंतिम स्टॉक सिनेमा हॉल है, यानी कि पीवीआर। पीवीआर में आप देख रहे हैं, पहले स्टॉक का नाम यहाँ पे मिलेगा आपको। पीवीआर में आप देखिए 15 मिनट के टाइम फ्रेम में बिल्कुल फ्लैग पैटर्न बनाते हुए पीवीआर ट्रेड करने की कोशिश करा, गिरा, फिर वापस कवर करने की कोशिश करते हुए बियरिश फ्लैग पैटर्न बनाया हुआ है। तो बाय करेंगे, बाय अबव वन थ्री टू जीरो, एक हज़ार तीन सौ बीस के ऊपर बाय और स्टॉप लॉस एक हज़ार तीन सौ बारह, वन थ्री वन टू का रहेगा। पहला टारगेट होगा वन थ्री टू एट, एक हज़ार तीन सौ अट्ठाईस, दूसरा टारगेट वन थ्री थ्री सिक्स, एक हज़ार तीन सौ छत्तीस और तीसरा टारगेट वन थ्री डबल फोर, एक हज़ार तीन सौ चौवालीस रुपये का। सेल की बात करते हैं, अगर ये नीचे के लेवल तेरह सौ पाँच रुपये को ब्रेक करेगा तो सेल करेंगे। Sell below one three zero five, stop loss रह जाएगा इस कंडीशन में वन थ्री वन थ्री, एक हज़ार तीन सौ तेरह का। पहला टारगेट होगा वन टू नाइन सेवन, एक हज़ार दो सौ संतानवे, दूसरा टारगेट होगा वन टू एट नाइन, एक हज़ार दो सौ नवासी और तीसरा टारगेट वन टू एट वन, एक हज़ार दो सौ इक्यासी रुपये का। तो दोस्तों ये टोटल छः स्टॉक है जो मैंने आपको वीकेंड के लिए बता दिया और शुक्रवार के लिए बता दिया। लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के लिए टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करिएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।